नमस्कार मैं एहरार चौधरी बैठक का आज का कारवा लेकर हम फिर से एक बार कृष्णनगर विधान सबा पहुँचे हैं इससे पहले हम कृष्णनगर विधान सबा में जब गए थे तो वहां गीता कलोनी वार्ड में गए थे आज हम आए हैं किरिश्णनरगर के लाल कोटर इलाके में यहां के इलाकے की जिन्ता मौजूद है, पार्शाद मौजूद है, उन से जानते हैं क्या कुछ यहां की समस्या हैं, कितना लोग यहां की समस्या से परिशान हैं CCN News द्वारा हर सप्तहा अलग-अलग छेत्र में वहां के लोगों के साथ बैठक का आयोजन कर इलाके की समस्याओं को उजागर करने का कारक्रम चलाया जाता है इसमें हर सप्तहा अलग-अलग इलाके के लोग एक बैठक के माध्यम से अपनी छेत्री समस्याओं के खिलाफ अवाज उठाते हैं इस सप्तहा पूर्विदिली स्थित क्रिश्नानगर के लाग क्वाटर मार्केट में CCN News द्वारा कारक्रम का आयोजन किया गया मार्केट के दुकानदारों ने बताया कि मार्केट के लिए सरकार द्वारा कोई भी सुविधा नहीं दी जाती है इस मार्केट में काफी संख्या में लोगों का आना जोना रहता है लेकिन पूरी क्रिश्नानगर मार्केट में केवल एक ही पारकिंग है उसे भी इस्तानिय लोगों द्वारा महीने के हिसाब से लोगों ने लिया हुआ है दुकानदारों ने बताया कि कृष्णा नगर मार्केट की सडकों का भी बुरा हाल है जाम की समस्या यहां पर हमेशा बनी रहती है जरा सी बारिश हो जाए तो पूरी कृष्णा नगर जलमगन हो जाता है जलबोर्ड और PWD की लापरवाही से सीवर और नाले ओवर्फलो हो जाते हैं जगे जगे इन्होंने पाइपलाइन डालने के लिए सडक भी खोदती है जिससे लोगों को काफी परिशानियों का सामना करना पड़ता है CCN Live के लिए एरहा चौधरी की रिपॉर्ट काम नहीं को फोटो की चाने रभी दर्शन देने लुए सब आयते हैं कि काम करने कोई नहीं नहीं निया लाल कॉटर में पार्किंग की समस्या कैसी है और खासकर जांकी समस्या यहां काफी जूशते हैं जांकी समस्या तो लोग खोदी करता करवाते ना लाल कोटर में या किर्शन अगरवाड में क्या कुछ समस्या हैं जो आम जनता उनसे जूज रही है और कितने दिक्कतों को सामना करना पर लोगों को भी सोच होनी चाहिए कि मैं अपनी गाड़ी को लाइन में लगा हूँ डंक से लगा हूँ जहां स्पेस खाली हमा लगा क्यों कि आने वाला जो समय और पार्किंग की लडाई है हमारे देश में जब भी लढ़ाई होगी ना दिलिमें डाइनियों होगी योग बधर शूंद्स अधार यहां पीने के पानी की कितनी समस्य पीने का पानी मौजूद रहता है या किस तरीके का इस पहले तो बादा नहीं पहले नीकल पार वा तक ही हैंछी तो कहीं नहीं दिक्कत बढ़ी है मैं कि यह कहना चाहूंगा कि दिल्ली सरकार और निकमापन दो चीज़े हैं सर्याम कहता हूं कि दिवाल जी ना कहते हैं चला मुरारी एरो बनने जगा जागा जाके वो चुनाव परचार करें दिल्ली तो समाल ले यार नूरा कुछ ती कर र पानी और बहुत बढ़ी हैं जैसे यहां पानी की समस्या है क्योंकि पहले सुबह और शाम दोनों समय पानी आता था आप सिर्फ सुबही एक गंटे आता है आरो आपको लगाना पड़ता है मोटर आपको घर में चाहिए चाहिए दूसरा सीवर जाम होते हैं जिससे नालियो बहुत ज्यादा है और बाहर से लोग आते हो ट्रैफिक की समस्या है वैसे हमने यहां एक मल्टी लेवल पार्किंग कृष्णनगर में बनाई है जो पूरवी दिली की पहली मल्टी लेवल पार्किंग है साथ मंजीली लेकिन उसके बावदूर भी हमें लगता है कि यहां प पिछले 5 साल में किष्ण अगर के अंदर जो 5 कूडे दान ते जो अंदर थे जैसे सतनाम रोट पर हम खड़े है सतनाम रोट पे कूडे दान था शी ब्लॉग में था ए ब्लॉग रगनौत मंदिर के पीछे था चाचा नेहरु रोड पे था और आठ वुलो गीता यह सभी कूड़ा उठाने का सिस्टम है जिसमें घर-घर सुबह टिपपर आता है आपके घर से कूड़ा क्लेट करते हैं कॉमपेक्टर ट्रक है जिनके अंदे कूड़ा डालके सीधा गाजीपूर चला जाता है ऐसे हमने गीता कलोनी में किशनगर वाड का पहला कॉमपेक्टर प्लां का था राजाराम कोली माग था या कृष्णनगर के अंदर लाल क्वाटर एब लॉग यह सारा था लेकिन हमने किशनगर के अंदर पंपिंग स्टेशन जिसकी कैपेस्टी हमने डबल कर दी नाले साफ कर दी है कुछ नालों को जर से साफ किया तो अब तेज वारिश में भी पानी आदे पोने गंटे के अंदर निकल जाता है दूसरा ऐसे गीता गलोनी के अंदर जो गीता गलोनी जो कच्छा नाला था उसे साफ किया राजाराम कोली माग के नाले को दुबारा से जो है बहुत अच्छे तरीके साफ किया नो दस ब्लॉग में नेया नाला बनाया है क परसेंट हमने जो है निजाद पा लिया है लेकिन अभी भी कंजेशन की एक समस्य है जिस पे हम काम कर रहे हैं और मैं बताना चाहते हूं इस पर हमने एक बहुत बड़ा काम पूरी दिल्ली में जो पहली बार हुआ था जो लाल कौर्टर बजार है उसे हमने दो साल पहले पेडिस्ट्रल बजार मतब पैदल चलने वालों का बजार किया था तो उसमें 14 ऐसे स्थान थे जाइस बजार को सुभे 10 बजे बंद करते थे बजार के अंदर बूड़े बजूर बच्चे पैदल अराम से शॉपिंग करते थे बेंच लगाये थे हमने पोदे लगाये थे बड़ा अच्छा एन्वार्मेंट दिया था जिसमें बिना शोर के बिना पॉलूशन के सिक्योर्टी के साथ आप जो है शॉपिंग कर सकते थे आने वाले समय में दुबारा उसे चालू करेंगे क्योंकि 70-80% लोगों की डिमांडे की दुबारा से उसे चालू किया जाए कि अब कुस दिन पेहले मनें गितको ने दस ब्लॉग की खबर करी थी जहां लोग कुड़े की समस्स्य से हाफी पर सब्साह लगा करेंगा की कही बार क्वार्ट के बाद हल नहीं की जानी किसे लिएकन होता है दस व trafficking के साथ ही थोड़ा सा मारा सफेधा बसती भी है तो ऐसा एरिया में लेकिन क्या कि हमारी नज़र रहती है गली गली में टिपर जाते हैं लेकिन अधिन वहीं हमारी कूरा ना डालके गली मोलने में फैंकते हैं तो मेरा आपके चैनल से निवेदन आपके मादेम से निवेदन है उन सभी लोगों को कि जब आपको टिपर की फैसिलिटी मिल रही है आपकी गली में टिपर आता है रोस सुबह कूरा उसमें डाले और हाँ अगर कहीं टिपर नहीं तो इसमें थोड़ा जंता को डिसिप्लिन करना पड़ेगा कि कूरा जो है कूरे दान में क्योंकि अब आठ व्लॉक के अंदर हमने निया अधुनी कॉंपैक्टर प्लांट लगा अगर आपको लगता है कूरा आसपास है तो आप सीधा उसमें भी फैक सकते हो तो फैसिलिटी कोई यूज कीजिए जिसमें कूड़ा सड़कों पे ना फैले मौजूदा पारसाथ भी मौजूद हैं और इलाके की समस्यां उसे लोग कितना परिशान है देगे सफाई के महामले में तो आप से यह गाना चाहता हूं कि जो संदीग को पूर दिमारी निगम पार से देकिश कुछ दिन पहले मामले में तो इस मामले में कानून वजय तके मामले में आप सी गया जाता हूं कि जितना हमारे जो लाल क्वाटर सबसे महंगा बजार है और इसको देखते हैं कोई ऐसी कोई चैन्स नेचिंग वगरा कोई नहीं होती तोगी पुलिस यहां हमेशा यहां हम खड़े हैं यहां भी पुलिस बूत बनावा है सच्चो साब भी राउन करते हैं और और भी अधिकार यहां पुलिस के हैं वो भी पूरे बजार में राउन करते हैं हर चीज को देखते हैं ऐसा कुछने हम उनसे सबसे संतुष्ट है लोग शॉपिंग करने आते हैं तो पार्किंग की कितनी बड़ी समस्या है यहां पर ठीक है पार्किंग बनगी है नहीं मारे संदीब कपूर पार्जी ने चालू करवाई है बड़ी आया फिर भी दिक्क्त तो है तो बात करें कि सबसे बड़ी समस्या तो मुझे लगता पानी नहीं आता गंदा आता जो दिल्ली सरकार को का दूसरी समस्या सड़के हैं जो है पूटी-पूटी पढ़िया है सामें तो सड़क देवर पानी आता नहीं यह तीनों काम दिल्ली सरकार के हैं चल निगम के चल बोड के और सीवा डिपार्टमेंट के और पीडेवलोडी डिपार्टमेंट के यह तो काम है इनके अब आजाए हमां M.C.D. के जो काम है साफ सफाई की विवस्ता खास तोर से कृष्णा नगर छेत्र म में साफ सफाई की अत्यांत सुंदर विवस्ता की गई है और मैं पिछले 30 सालों से यहां रहता हूं तो पहले क्या था कि कूड़ा घरते हैं खता घरते हैं खता मुक्त कृष्णा नगर हुआ है क्योंकि वह कंपेक्टर लग गए हैं को इकटा हो रहा है जो सूखार गीला क सब्सक्राइब करते हैं तो कहीं भी आपको सड़क पर पूरा नहीं दिखाए और एक और चीज़ है में बड़े दिनों से यह बात थी पाहर सच्छी से कि भाया इसको रात में साफ कर वह मार्केट रात में सफाई होने लगी तो सफाई विवस्ता अची है हाँ जो गार्ड तो उसमें भी इन्होंने क्या कि आपने चेतर में से कोडिनेशन करके उनको कुछ कुछ कर रहे हैं दूसरा यह है तीसरा स्क्रीट लाइट से सारी स्ट्राइट एलीडी हो गई यह बहुत बड़ा काम वा जो साफ सबाई की विवस्ता है या जो जो आपने बदा गार्डन कि पार्क की विवस्ता है और पार्किंग की विवस्ता में और भी मुल्टीवल पार्किंग की सभी नहीं तक जो आइसंसिंग है और सारे इतने भी लाइसंसिस होते हैं में सारी ऑनलाइन किये गए प्रपटी ही ऑनलाइन किया गया काट तो मुझे लगता है कि MCD के हमारे जो पार्शधे कार्शोर से कृर्षण ररगे विदानस्मा में चारों पार्शधे हमारे पार्टी के वो अच्छा काम कर रहे हैं हाँ मैंचीटी में काम करने के लिए फ़ंड शेहिए सफाई करमचारी आप खतम कर दे रहे हो एड़ाओ के रहे हैं उसके बाद सफाई करमचारी उको पैसे नहीं मिल रहे हैं लोग तो वह समस्याओं का समाधान दिल्ली सरकार के पास है ऐसा मेरा मानना है। मार्केट में यह जाम वाम की वश्ता रहती जाता है। कामन वश्ता पढ़ी है। कि रिख्रशा नगर में समय से जाली रही है। सबसे पहले समस्या तो सीवर और गंदे-पानी किया है। चाहे वो यूथ हो चाहे महिलाओं बुजर्गों यहां बड़े हो। सबसे पहले समस्या तो गंदे-पानी किया है। कि जले सरकार उस पे कोई उपाई नहीं देरी कुछ मेजर्स नहीं ला रही है। दूसरी समस्या है परिवान विभाग की। जाए पहले बसे जो चल रही थी वह फायदा हो रहा था महिलाओं को यूथ को लड़किओं को कॉले जाने जाने में कहीं ब आने जाने में अब 2-3-3-3-4 करके उनको जाना पड़ता है। हम यह चाहते हैं मैं पर्सनली जाता हूँ कि यूथ में मेसेज जाए कि वो अपने आगे स्प्रेट करें कि थोड़ा अपने हिसाब से हम मेजर्स ले या कुछ आक्शन्स ले इलिए सरकार को जागरूप करें इस चीज के लिए और जाद से जाद हो लोग इकट्थे उकर इसक हो गया था उनका प्रोब्लम होती थी तो लेकिन वो प्रयाज अच्छा था इसी तरिके का कोई थोड़ा सा उसी समस्या को सुधार करके ट्रैफिक को सुल्जान वाला प्रयाज जुरू करना चीए वन वे कर देना चीए अपने आपको कितना वो से फील करते हैं खासकर सिक् तो यह गटना तो हर्जागा होती रहती है अब जो संज्वी कपूर जी के और मार्केट एसोशेशन की दरख से बहुत अच्छा द्रख रखाव भी कह जा रहा है और ट्रैफिक में भी अब तो बाहर लगती फड़ियां वो भी अब काफी अंदर करा देगी है सीवर की समस्या से आज पूरी दिल्ली तरस्ट है सीवर अपने आप में बोल रहे हैं बोलने का मतलब वो पानी उगल रहे हैं उल्टा पानी फेक रहे हैं और चारो तरफ दिल्ली की तूटी हुई सड़के सीवर का गंदा पानी और पीने के लिए तो पानी आई नहीं रहा पिछले आठ साल से लोगों को साध पीने का पानी जमना पार को तो नहीं मिला कम से कम और सीवर की समस्या आपके सब के सामने हैं सीवर की कितनी बड़ी समस्या है क्रिश्णो नगर पहले से सुरक्षित है पर यदा कदा कुछ घटनाएं हो जाती है जैसे कि मेरी भी हो गई थी चेंज स्नाचिंग की घटना हो गई थी पीछे अभी और कुछ घटनाई होई है जिसमें चाकू दिखा करके महिलाओं को परिशान किया गया और उनके गहने उतरवाने की कोशिश की गई तो इस तरह की घटनाई जो हो तो रही है पर पहले से कम है जाम की समस्य तो बहुत रहती है क्योंकि चारों तरफ से यह लाल कोईटर बहुत अच्छा है इसको मिनी कनोट प्लेस कहा जाता है बहुत अच्छी बाजार है तो पूरे चारों तरफ से कृष्णानगर के जितनी भी महिलाओं वो यहां पर आती है तो जाम की स्थिती तो मुझे लगता है कि इसमें काम करने की आवशक्ता है बीच वीच में पानी जरूर कभी-कभी थोड़ा सा अप्टोदा मार्क नहीं आता है लेकिन ओवरॉल को इस्तिती जो है काफी हद तक सुधर चुकी है और रही बात सफाई की तो देखिए सफाई में सिर्फ जो जिम्म हुता है तो यह सिरफ सम्यधानिक पदों पर चुन कर आए व्यक्तियों की थमिदारी नहीं आम जनता की बीजमिदारी तो جो दुकंदार हैं जिनकी दुकां के आगे कोडा पड़ा होता है सुबें तो हम सब की जमेदारी इसमें बनती है अब तीन सो गाडिया और किशन अगर के अंदर देखो तो देश दर गाडिया होगी आसवास मिलाओ तो इतनी बड़ी संख्या में जब गारी तो उसके लिए प्रयापत नहीं मैंने पहले भी कहा था कि इसके आस्वास और चोटी चोटी पारकिंग्स को क्रिएट करने की जोड़त हैं लेकिन क्योंकि यह बहुत ऐरिया है यहां स्थान मिलना भी बड़ा मुश्किल है लेकिन फिर भी कोशिश है और दूसरा क्या है कि जो यह जो पारकिंग की लिमिटेशन है लेकिन तब भी 30- किस्ता जो है जो इमिजेटली शॉपिंग करने आ रहे हैं किस्ने लगर में उनके लिए छोड़ा जाता है कि यहां पूरे लाके में गाएं बहुत घूमती हैं तो जग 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 गोबर करते हैं और वो काफी दिनों तक साफ नहीं होता है देखिए क्या है कि यहां दो तीन समस्थे बड़ी प्रॉमिनेंट है जिस पे मैं भी जूज रहा हूँ पहली है यहां जो अवारा पशुँए या गाएं जो कि आस्वा से लोग छोड़ देते यहां क्या है कि लोग सरकों पर आके खाने पीने की चीज़े रख देते हैं उससे कहता है कि वो जो पशू है अट्रैक्ट होते हैं आते हैं वो जब आएगा तो गोबर भी करेगा वो ठीक है कि सुबह गाये रहती है लेकिन साड़े दस ग्यारा बजे तक चाहे वो लाल कोटर है चाहे और जगह है उन्हें हम साफ करवा देते हैं लेकिन यह एक भेंकर स जाके इनकी आगे देख बाले हो तो इस पर हमें कमिशनर ने आश्वासन दिया कि जल्दी इस पर टेजी से काम होगा दूसरी एक बहुत बड़ी समस्य जो सकता नहीं उठी है वह है अवारा कुत्तों की समस्य क्योंकि आपने देखा पिछले डेड़ दो साल में जब से करो जादा गाड़िया और जो उनकी स्टेरिलाइजेशन के लिए ज्यादा सेंटर से जिससे की जल्दी से जल्दी समस्या को कंट्रोल किया जाए और एक और ट्रैफिक की तो मैंने बताया है कि इसमें हम लोग काम करें लगातार इसमें प्रयास करते ही रहते हैं अभी वी ज्यादा जितनी एंकरोजमें टेंपरेरी स्ट्रक्चर से वो टाया है तो यह जंता के साथ जुड़ी समस्या है जो की रेगुलर हम लोग काम करते हैं जैसे साथ सभाई है और उन पर प्रयास जारी है हमारा जैसे मल्टिप्लेक्स पारकिंग तो बनी हुई है लेकिन अब जगा जो है मार्केट के साथ ते कम होती जा रही है तो हमारी एक डिमांड है कि इस ते कि पारकिंग एक और बननी चाहिए क्योंकि जो लोगों को आना जो होता है अब गाड़ी हर किसी के पास होती है तो गाड़ी से जब लोग आते हैं तो उनको समस्या बड़ी होती है कि पार्किंग में जगा कम होती है क्योंकि मार्किट में जो भी कोई आता है कम से कम दो या तीन गंटे लगा का जाता है उस समे में पार्किंग ना मिलना एक बहुत बड़ी सम्स्या понрав यह हमारा यही और लोग भी जाबुरू कोने लोग भी दियान दा करें हैं अब बैठक में हम आज मौजूद थे किरिश्णा नगर वाट में यहां किरिश्णा नगर में लोगों ने समस्या बताई हैं खासकर उनकी एक कॉमन समस्या निकल कर जो सामना आई वो समस्या थी पारकिंग की पहले जो गंड की काफी फिलाते हैं जिसकी वज़े से भी लोग काफी परशान रहते हूं कि कुछ समस्या जो अभी काफी लंबेبة समसे बनी आ रही उनका हरा सभिस project किया जाएगा केमरा में नवीन के साथ हरार चौधरी CCN